तो नया रायपुर के सेक्टर 24 में नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी NIA के कार्यालय का लोकार्पण करने के केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह रायपुर पहुँचे हैं। केंद्रीय गृह मंत्री शाह के साथ मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भी NIA रायपुर शाखा कार्यालय के उद्घाटन समारोह में शामिल हुए, जहाँ अमित शाह ने NIA कार्यालय का लोकार्पण कर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल समेत अफसरों को बधाई दी। गौरतलब है कि नवा रायपुर अटल नगर के सेक्टर 24 में राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण शाखा का न्यायिक कार्यालय भवन बनाया गया है। इस भवन के उद्घाटन के दौरान chattishgarh के गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू और NIA के महानिदेशक दिनकर गुप्ता भी उपस्थित रहे। इस दौरान अमित शाह ने NIA बिल्डिंग के लिए नए भवन के लिए chattishgarh शासन का आभार व्यक्त किया। साथ ही CM भूपेश बघेल को भी धन्यवाद कहा। शाह ने कार्यक्रम में NIA की जमकर तारीफ की। शाह ने कहा कि NIA ने स्थापना के उद्देश्य को पूरा किया है। NIA अपनी पहुँच मजबूत करती जा रही है। 2024 तक सभी राज्यों में NIA की ब्रांच होगी। वहीं CM भूपेश ने भी झीरम कांड को लेकर NIA का जिक्र छेड़ा और साथ ही उन्होंने आने वाले समय में प्रदेश से नक्सलवाद के खात्मा पर भी जोर दिया।
एजेंसियों के लिए जो समय NIA की स्थापना को हुआ है, वो समय बहुत लंबा नहीं है। किसी भी एजेंसी को स्थापना के बाद बनने में, उभरने में और परिणाम लाने में एक लंबा समय जाता है, मगर NIA ने अल्पकाल के अंदर ही अपने कार्यक्षेत्र के हर पहलू में बेंचमार्क स्थापित कर कर पूरे विश्व में एक prime anti terror investigation agency का एक प्रकार से मान्यता प्राप्त किया है। पूरे देश के लिए गौरव की बात है। रायपुर ब्रांच का अपना खुद का सवा एकड़ का ये मकान बनकर खड़ा हो गया है, इसका मुझे बहुत आनंद है। दोनों पूर्व मुख्यमंत्री और अभी के मुख्यमंत्री दोनों यहाँ बैठे हैं। मैं दोनों को हृदय से भूमि देने के लिए और सहयोग देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं।
NIA के कार्य किस प्रकार से गठन हुआ और उसके बाद उसका विस्तार हुआ और उसके क्षेत्राधिकार बहुत बड़े, बहुत जिम्मेदारी और बहुत विश्वसनीय संगठन के रूप में NIA को हम जानते हैं। आदिवासी क्षेत्र जो नक्सल प्रभावित क्षेत्र हैं, वहाँ लोगों को विश्वास सरकार पे, मुख्य धारा पे बढ़ी है और निश्चित रूप से अब नक्सलवाद है, अब सिमट सिमटते जा रहा है और मुझे पूरा विश्वास है कि जिस प्रकार से केंद्रीय गृह मंत्री जी का सहयोग हम लोगों को मिलता रहा है, तो मुझे पूरा विश्वास है कि बहुत जल्दी हम chattishgarh में नक्सलवाद समाप्त करने में सफल होंगे। अब ये कहना कठिन है कि कब तक होगा, लेकिन जिस प्रकार से, जिस तेज़ी से वो सिमटते जा रहे हैं, तो उम्मीद है कि बहुत जल्दी chattishgarh से वामपंथी उग्रवाद समाप्त होगा, ऐसा।